7.1 इसमें भी इंडिफरेंस लेवल है। Calculate in indifference of sorry different type of leverage है ये। सर लीवरेज भी पूछ लिया इसमें। हाँ भाई हाँ, ये चैप्टर लीवरेज के बाद है, तो एग्जामिनर ये मान रहा है कि आप लीवरेज पढ़ के आए हो, तो जिसको लीवरेज नहीं पढ़ा तो वो लीवरेज वाले पॉइंट को इग्नोर कर सकता है, लेकिन इस वाले पॉइंट को इग्नोर नहीं करेगा क्योंकि वो तो हम सीख ही रहे हैं। बोल रहा है find out EBIT and EPS। कहता है the company total asset turnover ratio, ये तो जाना जाना सा फॉर्मूला है। अगर मैं टोटल एसेट टर्नओवर फॉर्मूला बता दूं, total asset turnover sales upon में टोटल एसेट, ये फॉर्मूला है। तो सर ये कितना कह रहा है, ये कह रहा है थ्री बाय वन, थ्री है तो मतलब three by one. Fix operating cost, अब टोटल एसेट्स हमें पता है, वैसे सेल्स नहीं पता निकल जाएगा, और टोटल एसेट्स हमें पता है तीन लाख, तो ये आ गया हमारा sales is equal to nine lakh, मैंने रफली निकाल दिया है। कहता है फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट, यानी फिक्स कॉस्ट दे दिया, एंड वेरिएबल ऑपरेटिंग कॉस्ट पचास परसेंट सेल्स का, हमेशा जब भी परसेंटेज दे किसी का तो हमेशा याद रखना वो सेल्स का ही है। इनकम टैक्स रेट पचास परसेंट, ओके बस इतनी सी बात। तो ये तो पिछले से भी आसान हो गया, ये पिछले में तो फिर भी प्लान प्लून की बात कर रहा था, यहां तो कुछ भी नहीं है, सिंपल सा हो गया। चलिए सबसे पहले लिखेंगे सेल्स। सर ऊपर क्या लिखते हैं ये बताओ, मैंने बता दिया इनकम स्टेटमेंट लिख दो या जो पूछा हुआ है वो लिख सकते हो, और यहां तो सिर्फ पर्टिकुलर लिखेंगे। सर सही से बताओ तो मैं लिख देता हूं, calculation of EBIT EPS different type of लो जी, सब कुछ लिख दिया, ऐसे लिख दो, ठीक है। सर सेल्स अभी अभी निकाला है नौ लाख, सेल्स निकाला है नौ लाख, ठीक है, माइनस करो वेरिएबल कॉस्ट सर, तो वेरिएबल कॉस्ट कहता है सर आपका पचास परसेंट है तो साढ़े चार लाख। अब कुछ बच्चों को प्रॉब्लम हो सकता है तो नौ लाख का, नौ लाख का पचास परसेंट, लो जी लो आ गया साढ़े चार लाख।
साढ़े चार लाख। ये आ गया कंट्रीब्यूशन। इसमें से माइनस करो फिक्स कॉस्ट। क्या हमारे सवाल में फिक्स कॉस्ट है? डेढ़ लाख। फिक्स कॉस्ट कितना है? तो लो जी लो आ गया हमारा तीन लाख। ये आ गया हमारा EBIT, पहला पड़ाव पार, पहला पॉइंट खत्म। चलो अब इसमें से जस्ट माइनस करो क्या? इंटरेस्ट। सर इंटरेस्ट कहाँ है? बैलेंस शीट में है, ये रहा इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कितना है? एक लाख बीस हजार का, तो बारह हजार। सर कैसे आया इंटरेस्ट? एक लाख बीस हजार का लोन है, उसके ऊपर दस परसेंट लगाओगे तो अब आगे आपके पास E A sorry E B T, E B T तो two lakh eighty eight thousand. अब इसमें से माइनस कर दो, क्या माइनस कर दे सर? अब माइनस करो टैक्स। टैक्स सवाल में पचास परसेंट है तो one lakh forty four thousand. तो जो अब आंसर आया हमारा ई ए टी, वो आया one lakh forty four thousand. यहां तक पहले आप देख लीजिए, फिर मैं बताऊंगा कि आगे क्या है नहीं है। यहां तक देखिए पहले जो जो पॉइंट निकाले हैं उसको कलर कर देते हैं, मिक्स सा हो गया ये। चलिए सर, अब हमें ईपीएस भी निकालना है, इनडिफरेंट लीवरेज भी निकालना है, तो सब कुछ निकाल ही देंगे, कोई बात नहीं। और थोड़ा स्पेस की जरूरत पड़ेगा तो इसको हम थोड़ा सा साइज को कम कर देते हैं। चलो पहले लीवरेज निकाल ले। क्या लीवरेज में आएगा डीओएल और आएगा डीएफएल और आएगा डीसीएल, और मेरे हिसाब से ये तीनों आपको पता होना चाहिए। इसका फॉर्मूला होता है कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय EBIT, और सर इसका फॉर्मूला होता है EBIT divided by EBT। इसका फॉर्मूला होता है डीओएल इंटू में डीसीएल, या फिर जैसे मैंने एक और बताया हुआ है वो भी। तो अब बताइए फटाफट क्या आ रहा है इसका, पहले का बताइए क्या आ रहा है, क्या आ रहा है किसका? 1.5। अगला बताइए, अगला बताइए।
Two point zero eight, one point five आ गया, टू पॉइंट जीरो एट। और इससे अगला
One point five six.
One point five six. Okay sir, और कुछ भी, एक सवाल तो रह ही गया सर। ईपीएस मैं इधर निकाल दूं या इधर निकाल दूं, बात फर्क कुछ नहीं पड़ता, चलो मैं इधर निकाल देता हूं। EPS is equal to E A T, सवाल में चेक करो कहीं प्रेफरेंस शेयर तो नहीं, नहीं है। E A T divided by number of share, E A T है हमारा 144। नंबर ऑफ शेयर्स कहता है 90,000 है और 10 का एक है, तो नंबर ऑफ शेयर्स आ गए 9,000। Number of shares, of shares 90,000 रुपए डिवाइडेड बाय 10, तो ये आ गया 9,000। तो बताइए क्या आया, बताइए क्या आया? 16 आ गया हमारा ईपीएस। बताइए किसी स्टूडेंट को डाउट, 16 आ गया ईपीएस। सर 1.04 आएगा डीएफएल। ओहो 1.04 गलत क्यों बताया फिर ये? 1.04, तो ये भी अलग आ गया। अच्छा ये सही है, कैलकुलेटर पे एरर हो गया। फिर एक बच्चे का डाउट भी था, वो भी देख लेते हैं। बताइए यहां तक किसी स्टूडेंट को doubt? Can you send log and anti log table? ये तो मैथ्स वाले पे होगा। आप एक बार फटाफट से जिस बच्चे का डाउट था रीटेक कर दीजिएगा। मेरे ख्याल था गुंजन का, जिसका भी था वो कर दीजिएगा। सर ईपीएस 16 कैसे आया है? इसको डिवाइड करो तो 16 नहीं बन रहा क्या? अब डिवाइड 9000 तो ये 16 आया, इसको भाग करने के बाद आया 16 आया, इसको डिवाइड करने के बाद।
ओके, ये पूछा है फाइंड आउट, EBIT फाइंड करो और ईपीएस, तो हमें निकालना पड़ा है। कहाँ, किस क्वेश्चन की बात कर रहे हैं? कहीं आप ये तो नहीं बोल रहे हैं रिटेन अर्निंग की बात, तो ये ईपीएस नहीं है, तो रिटेन अर्निंग है, ये तो पिछले साल का होगा, हमें इस साल का कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो आपका दे भी रखा है, आ, एक दो, ये किसका आंसर है पता नहीं, एक दो जीरो किसका आंसर है?
ये फाइंड आउट करना है। EPS
इफ ईपीएस इज, ओहो मुझसे मिस्टेक हो गई। कहता है EBIT निकालो अगर ईपीएस आपका वन हो, अगर ईपीएस आपका टू हो और ईपीएस आपका जीरो हो। बिल्कुल सही बोला। मैं इसके साइड में एक कॉलम क्रिएट करके कर देता हूं, आपको ये करना होगा, ये करना होगा। मान लो सवाल कहता है आपका ईपीएस कितना हो, वन हो। ईपीएस वन का मतलब आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है वो होगा वन इंटू में नंबर ऑफ शेयर्स क्या है, नंबर ऑफ शेयर्स क्या है नौ हजार। तो इसका मतलब वो कह रहा है पैट होगा नौ हजार। तो टैक्स रेट क्या है, टैक्स रेट पचास परसेंट होगा, तो यहाँ टैक्स भी होगा हमारा नौ हजार। तो जो हमारा ई बी टी आएगा वो आएगा अठारह हजार, और उसमें से माइनस करोगे इंटरेस्ट, ऊपर जाना है हमें। इंटरेस्ट कितना था हमारा सर, इंटरेस्ट था यहाँ पे हमारा बारह हजार, तो हमारा ई बी आई टी आ जाएगा हमारा तीस हजार जुड़ेगा। तो ये पूछ रहा है तीन केसेस में, मैंने कुछ और निकाल दिया वहां। क्या आपको समझ में आया? मतलब ये पूछा है कि क्या क्या होगा। तो एक रुपए अगर होगा तो एक रुपए में ये होगा, आप दो रुपए ऐसे मल्टीप्लाई करके निकाल लोगे, ऐसे जीरो ईपीएस कर लोगे तब भी आपका क्या होगा, निकल जाएगा। बिल्कुल सही समझ में आया। ये वाला जो मैंने साइड में किया ये बोला नहीं था मैंने, गलती हो गई मुझसे पढ़ने में। Find out the EBIT if EPS is, मैं वही आंसर मैंने सोचा ये आंसर है, तो गलती हो गई पढ़ने में। तो इस तरीके से आपको करना है। बाकी आपको डीयूएल वगैरह निकालने के लिए तो ये डेटा आपको तैयार करना ही करना था।
ये वाला मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ शेयर्स।
हाँ, अब इसी के साइड में चलो छोटा सा कर दूं, मैं दूसरे पेन से कर देता हूं, और ये पेन लेते हैं जो बिल्कुल डिफरेंट पेन यूज करते हैं। अब क्या बोल रहा है, कितना होना चाहिए, दो होना चाहिए, तो ये कितना होगा अठारह हजार, और ये कितना होगा अठारह, और ये कितना होगा छत्तीस, और ये कितना होगा बारह, बारह और छत्तीस कितने हो गए छः दो आठ तीन एक चार अड़तालीस।
इसी के साथ साथ जीरो वाला भी लो लो, फिर जीरो ही लो, तो ये तो जीरो हो गया, टैक्स भी जीरो हो गया, EBIT भी क्या हो गया, जीरो हो गया, इंटरेस्ट क्या हो गया, बारह हजार हो गया, और ये भी बारह हजार हो गया, तभी तो बारह हजार माइनस करके जीरो हुआ होगा। लो जी मैंने सारा का सारा ही कर दिया, बाकी आप इसको प्रॉपर फॉर्मेट में कर लेंगे ऐसे ही करके। यहाँ पे दो कॉलम और खींच लेंगे और उसके हिसाब से आप कर लेंगे तीन कॉलम और खींच के। क्लियर है सभी स्टूडेंट को?